अच्छो यस सर, सबसे पहली बात तो बहुत बहुत धन्यवाद, अ, आपने इस क्रिटिकल टाइम में बहुत ज़्यादा सपोर्ट दिया। एक्चुअली मेरे घर के तीन व्यक्ति जो है, अ, ये हॉस्पिटलाइज थे एंड इस टाइम पे आपने बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किया। अभी तक हम लोगों ने जो चैप्टर देखे हैं वो हम लोग देख लेते हैं और आगे इस तरीके से कैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे एक बार वो समझ लेते हैं। बाय दिस टाइम एक मिनट के लिए प्लीज़ इंडेक्स खोल लीजिए, समझते हैं कौन-कौन से वो टॉपिक है जो हमने कंप्लीट कर लिए है। यस, चेक कर मेरे दोस्त, हमने पहले आठ चैप्टर को कंप्लीट कर लिया है। यस, पहले आठ चैप्टर को हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद अगर तू देखेगा advance ruling and dispute resolution pending है, तो जो पेंडिंग है मैं सिर्फ उसको हाईलाइट कर देता हूँ, जो पेंडिंग है मैं उसको हाईलाइट कर देता हूँ, राइट। <clears throat> क्लबिंग से लेकर के इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज तक के हमारा सारा पार्ट कंप्लीट हो चुका है, बराबर है। Set off and carry forward हमारा ओपन हो चुका है। सैलरी और एचपी फाइनल के सिलेबस से हटा दिया गया है, इसलिए मैं अभी इसको अभी कंसिडर नहीं कर रहा हूँ। देन अगर आप देखेंगे तो हमारा डिडक्शन, एडवांस टैक्स, इंटरेस्ट और पेनल्टी वाला टॉपिक बाकी है। टीडीएस भी एक जो टॉपिक है ये हमारा बाकी है, बराबर है। taxation ऑफ एचयूएफ हमारा कंप्लीट हो चुका है। Then political party, AMT, tonnage taxation, taxation of charitable trust, ये भी वो टॉपिक है जो हमारे बाकी है। Then we have completed taxation of cooperative society, taxation of business trust जो है ये हमारा बाकी है। डोंट वरी, ये सारे छोटे-छोटे टॉपिक्स है और ये आराम से कंप्लीट हो सकते हैं। इनमें जो बड़ा टॉपिक है ना मालिक जेन्युइनली, वो है चैरिटेबल ट्रस्ट। ये एक टॉपिक बड़ा टॉपिक है, बाकी आप देखेंगे ये सब छोटे-छोटे टॉपिक्स है जो आराम से कंप्लीट हो जाएंगे। दूसरा टीडीएस टीसीएस जो है ये एक बड़ा टॉपिक है, बाकी तो छोटे ही टॉपिक है। फिर अगर आप इधर देखेंगे taxation ऑफ अमलगमेशन डीमर्जर, बहुत छोटे से टॉपिक दो, राइट। ये सब असेसमेंट ऑफ वेरियस एंटिटीज वाले टॉपिक है। फिर है एग्जम्पशन जो हमारा बचा हुआ है। अगर आप देखेंगे रेसिडेंशियल स्टेटस हमने खत्म कर दिया, नॉन अमेंडेड सब्जेक्ट थे, right. Overview of model tax convention हमने खत्म कर दिया, डीटी डबल ए हम लोगों ने खत्म किया, application and interpretation of tax treaty हमने खत्म कर दिया, ट्रांसफर प्राइसिंग हम लोगों ने क्या कर दिया, खत्म कर दिया। यस और नो, राइट। अब अगर हम लोग आगे की बात करें, इक्वलाइजेशन लेवी एंड बेप्स, ये भी हम लोगों ने क्या कर दिया, खत्म कर दिया। मतलब अगर आप देखेंगे ये जो स्पेसिफिक टॉपिक है जैसे overview of model tax convention, equalisation levy, residential status, interpretation of tax treaty, इनमें कोई amendment ही नहीं है, इनमें कोई amendment ही नहीं है फाइनेंस एक्ट के हिसाब से, तो फिर भी हम लोगों ने आपको इसके डिटेल लेक्चर क्या कर दिए, प्रोवाइड कर दिए। अब नॉन रेसिडेंट taxation बचा हुआ है, राइट। इसके बाद में virtual digital taxation, black money और गार। मतलब अगर आप देखोगे इस ओवरऑल फास्ट ट्रैक के अंदर में इतने टॉपिक जो है ये बचे हुए हैं। प्लस इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो आप लोगों के जो टॉपिक्स है जैसे deduction, set off, transfer pricing, tonnage taxation, right, इनके जो क्वेश्चंस है जो आपके फास्ट ट्रैक बुक के अंदर में दिए हुए हैं वो हम लोग को कंप्लीट करना है। तो डोंट वरी अबाउट इट, वो भी हम लोग क्या करेंगे साथ साथ में कंप्लीट कर लेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप लोग क्या कर रहे हैं, फास्ट ट्रैक को बहुत अच्छे से देख रहे हैं और पूरे भारत को थैंक यू कि मेरे इस मेडिकल इमरजेंसी में भी आप लोगों ने बहुत अच्छा साथ दिया और पेशेंस बनाए रखा। लेकिन अब हम क्या कर रहे हैं, इस टॉपिक्स को कंप्लीट कर रहे हैं। हियर इन आफ्टर, अब जैसे कि अगर आप देखेंगे हम लोग पूरा international tax का सीरीज खत्म कर रहे हैं, तो मैं उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज आपके लिए एक जो टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ है उन टॉपिक्स को अडॉप्ट करने वाला हूं। पहला टॉपिक जो आज हम लोग लेने वाले हैं which is related to international taxation, आज हम लोग Advance Ruling करने वाले हैं। तो let's go to the another topic, Advance Ruling. अब मैं आपको बता देता हूं हम यहां से किस तरीके से जाएंगे। हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम सबसे पहले वो टॉपिक जो नॉन रेसिडेंट taxation के है वो खत्म कर देंगे। मतलब हम Advance Ruling, डिस्प्यूट रिजोल्यूशन, मतलब देखो मैं बस इसको आपको क्लियरली क्या करता हूं, दो पार्ट के अंदर में डिवाइड करके दे देता हूं। एक international tax के टॉपिक जो पेंडिंग है, राइट, एक international tax के टॉपिक जो पेंडिंग है, और दूसरे जिन चैप्टर्स के अंदर में amendment है जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है डीटी के वो है। अब international tax के अंदर में पहला Advance Ruling है जो आपका पेंडिंग है, दूसरा डिस्प्यूट रिजोल्यूशन है जो आपका पेंडिंग है, तीसरा गार जो है ये आपका पेंडिंग है, यस ये भी international tax के अंदर में आता है, चौथा एनआर taxation जो है ये आपका पेंडिंग है, बराबर है। तो अगर आप देखेंगे ये हो गए international tax के टॉपिक, ये पूरे के पूरे क्या हो गए international tax के टॉपिक। फिर डीटी के कौन-कौन से टॉपिक पेंडिंग है, एक हो गया आपका टीडीएस टीसीएस, एक हो गया आपका चैरिटेबल ट्रस्ट, नेक्स्ट हो गया आपका बिजनेस ट्रस्ट, नेक्स्ट हो गया taxation of amalgamation, demerger, political party. DT के जो बड़े टॉपिक है उसके अंदर में टीडीएस टीसीएस, चैरिटेबल ट्रस्ट, फिर आपका जो टॉपिक पेंडिंग है वो है मैट, फिर आपका टॉपिक पेंडिंग है इंटरेस्ट एंड पेनल्टीज। अगर आप देखेंगे बचे हुए जो टॉपिक है ये सब बहुत ही छोटे-छोटे टॉपिक है और बड़े आसानी से हमें हमारे टाइमलाइंस के अंदर में इसको आराम से कंप्लीट कर लेंगे, कोई तकलीफ वाली बात है ही नहीं, राइट। फिर आता है आपका टनेज taxation जो बड़े आसानी से कंप्लीट हो जाएगा, एंड, एंड इसके साथ साथ क्या आता है मालिक आपका एग्जम्पशन जो कंप्लीट हो जाएगा। बड़े टॉपिक की अगर मैं बात करूं, एनआर आपका बड़ा है, टीडीएस टीसीएस बड़ा है, चैरिटेबल ट्रस्ट जो है ये आपका बड़ा है। बाकी के बड़े टॉपिक जैसे PGBP, capital gain, assessment procedure वाले वो हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। तो let us go, let us go, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सबसे पहले international tax के टॉपिक्स को पूरा खत्म कर देंगे और फिर हम लोग क्या करेंगे, डीटी के जो टॉपिक्स है जिसमें अमेंडमेंट्स भी है या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसको क्या करेंगे, कवर करेंगे। यस, तो let us start, let us start. आज हम लोग चालू करने जा रहे हैं सबसे पहला topic, that is Advance Ruling. That is Advance Ruling. आपकी बुक के अंदर में Advance Ruling नाम का चैप्टर देखिए और अगेन स्टार्ट करते हैं एक लिटिल मोटिवेशंस के साथ। Fear no one, respect everyone. एक बात याद रखिएगा, जब आप बिजनेस के अंदर में हैं you don't have to fear about anything. Yes, you just have to need to focus on your, uh, you know career growth. चलिए आते हैं Advance Ruling के टॉपिक के ऊपर। Advance Ruling क्या था, क्यों था और ये किस लिए लाया गया था, इसका कोर बेसिक समझना, राइट। Advance Ruling जो था ये किस लिए लाया गया था, ये एक प्रोसेस था ताकि आप आर्बिट्रेशन से बच सको। ये एक प्रोसेस था ताकि आप आर्बिट्रेशन से बच सको। आइए समझाते हैं क्या हुआ। वोडाफोन केस, आज एक इंटरनेशनल कंपनी इंडिया के अंदर में आती है और यहाँ के tax कंप्लायंसेस के अंदर में फंस जाती है, लिटिगेशन के अंदर में फंस जाती है और फिर इस कंपनी को बहुत ह्यूज टैक्सेस क्या करने पड़ते हैं, पे करने पड़ते हैं। इससे बचने के लिए, इससे बचने के लिए क्या किया गया था, Advance Ruling नाम का चैप्टर लाया गया था। अब इस Advance Ruling नाम के चैप्टर को रिसेंटली क्या किया गया, कुछ लास्ट ईयर्स के अंदर में चेंज किया गया। अब चेंज क्या किया गया इन चैप्टर्स के अंदर में, सर होता यह था, Advance Ruling का जो कंपोजिशन बनाया गया था, Advance Ruling का जो कंपोजिशन बनाया गया था, इस कंपोजिशन के लिए जो रिक्वायर्ड पीपल थे यही नहीं मिल रहे थे, जिसके कारण Advance Ruling की जो पोस्ट थी ये खाली रह जा रही थी, बराबर है। और Advance Ruling के जो केस थे वो पेंडिंग हो जा रहे थे। निर्मला सीतारमन जी ने देखा कि यार इतना बढ़िया प्रोसेस बनाने के बावजूद भी सिर्फ और सिर्फ एक वजह से, क्योंकि इनके रिक्वायर्ड पीपल जो थे ये नहीं मिल रहे थे, हाई कोर्ट जजेस चाहिए थे एटसेट्रा एटसेट्रा, वो नहीं मिल रहे थे, इसीलिए इन्होंने क्या किया, कंपोजिशन ऑफ Advance Ruling को ही चेंज कर लिया। अब income tax के जो ऑफिसर्स है इन्हीं को क्या किया जाएगा, अ, उस बॉडी के अंदर में रखा जाएगा और जो डिस्प्यूट्स है या रूलिंग है वो क्या कर दिया जाएगा, आराम से सेटल कर दिया जाएगा। यस और नो? तो सेटलमेंट कमीशन और Advance Ruling के अंदर में क्या किया गया, कंपोजिशन ही पूरा का पूरा चेंज कर दिया गया। आइए समझते हैं। जो चैप्टर पहले Advance Ruling के नाम से था, अब वो बोर्ड ऑफ Advance Ruling के नाम से आ गया। जो पहले चैप्टर Advance Ruling था, अब वो board of Advance Ruling that is B A R bar के नाम से आने लग गया। अच्छा जी सर, तो ये Advance Ruling एग्जैक्टली होता क्या था? जो फॉरेन कंपनीज है या नॉन रेसिडेंट्स है या हाई वैल्यू ट्रांजैक्शंस वाले रेसिडेंट है, ये Advance Ruling अथॉरिटीज के सामने आकर के अपना इश्यूज या ट्रांजैक्शंस रख सकते थे और इसके ऊपर रूलिंग ले सकते थे। अब ये रूलिंग का मतलब क्या होता है बेटा? रूलिंग का मतलब होता है a decision taken in advance, मतलब a decision taken in writing. और एडवांस का मतलब ट्रांजैक्शन होने से पहले। एडवांस का मतलब क्या है? ट्रांजैक्शन होने से पहले। तो ट्रांजैक्शन होने से पहले ये income tax डिपार्टमेंट से क्या कर लेते थे, एक रूलिंग ले लेते थे on a particular transaction, on a particular type of transaction. इससे फायदा क्या होता था, अब रूलिंग आपने ले ली, उसके हिसाब से आप अपना काम चालू कर देते थे। कल चल के एओ इसके ऊपर क्या नहीं क्रिएट कर सकता था, डिस्प्यूट क्रिएट नहीं कर सकता था। यस और नो? इसके ऊपर क्या नहीं क्रिएट कर सकता था, डिस्प्यूट क्रिएट नहीं कर सकता था। और इसीलिए Advance Ruling को क्या किया गया, लाया गया। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो कितने मार्क्स को ये आ सकता है, मेरे हिसाब से चार मार्क के ऊपर का ये टॉपिक नहीं है, चार मार्क से ज्यादा आपको इसे पूछा नहीं जाएगा। यस और नो?
चलिए अंडरस्टैंड कीजिए। सबसे पहले आते हैं रूलिंग का मतलब क्या है। रूलिंग का मतलब है decision having a binding effect, and advance ruling means a decision taken in advance, a decision taken in advance. Yes or no? A high level body headed by retired judge of High Court, Supreme Court has been set up. Authority of advance ruling, that is AAR, requires highly experienced person for the post of chairman, vice chairman, and this has seriously hampered the working of advance ruling because these posts remain vacant for a long time. Hence, Board of Advance Ruling is proposed to be constituted. तो ये Board of Advance Ruling already constitute हो चुका है और अब Board of Advance Ruling ही क्या करता है, फंक्शन करता है। यस, फंक्शन करता है। अब आते हैं, सबसे पहले समझते हैं क्या है डेफिनेशंस, क्या क्या है, कौन अप्लाई कर सकता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। सीधा इधर नीचे आओ नेक्स्ट पेज के ऊपर, सेक्शन 245 क्यू, ये इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिसके ऊपर क्या आएगा, क्वेश्चन आ सकता है। तो mark this chapter as important, mark this chapter as important, इस पर्टिकुलर सेक्शन को आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। यस, अब आपको क्या करना होता था, आपको सबसे पहले एक एप्लीकेशन करनी है। आपको सबसे पहले क्या करनी है, एक एप्लीकेशन करनी है। काय के अंदर में एप्लीकेशन करनी है, for the purpose of advance ruling in prescribe form along with the prescribe fees. काय के लिए, for obtaining the advance ruling, for obtaining the advance ruling. So assessee shall make an application in the prescribed form. यहाँ पे चार फॉर्म प्रिस्क्राइब है, 34C, 34D, 34DA, 34E, 34EA। इस तरीके से चार फॉर्म आपको क्या किए हैं, प्रिस्क्राइब किए हुए हैं। वो एक्चुअली पांच होते हैं, बोलते वक्त हम उसको चार ही बोलते हैं। And the manner stating the question in which ruling is sought. तो होता क्या था, मान लीजिए अगर कोई नॉन रेसिडेंट कंपनी है, let's say Tesla, best example देता हूं आपको, टेस्ला इंडिया में आना चाहता है। अगर टेस्ला इंडिया में आना चाहता है तो वो यहाँ के tax लिटिगेशन से पहले वो यहाँ के बोर्ड ऑफ एडवांस रूलिंग के पास जाता है, क्योंकि हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन होने वाला है। वो उनके पास जाता है, बोलता है कि sir I am about to compute, I am about to take these type of transactions and these of type of transactions के आप मुझे tax इफेक्ट बताइए। तो आप क्या करना चाह रहे हैं, एक एप्लीकेशन के थ्रू income tax डिपार्टमेंट को पूछना चाह रहे हैं कि बॉस इतने इतने सर्टन टाइप ऑफ ट्रांजैक्शंस को मैं कैरी आउट करूंगा, इतने इतने प्रकार से मेरे को इनकम जनरेट होगा, आप बताइए कौन सी इनकम का क्या करूं। सर इस तरह का कोई सवाल टेस्ला हमसे पूछ करके आखिर कर क्या लेगा? दो बातें, पहला, अगर tax इफेक्ट उसका ज्यादा आ रहा है तो ये एक ड्यू डिलिजेंट एक्सरसाइज बन जाता है कि क्या उसे इंडिया में आना भी चाहिए या नहीं, क्योंकि tax एक बहुत बड़ा पोर्शन बनेगा किसी भी कंपनी के लिए। डू यू अग्री? बराबर है। दूसरा, इस एप्लीकेशन को करने के बाद जैसी रूलिंग income tax डिपार्टमेंट के हिसाब से आ जाएगा, उस हिसाब से वो ये भी डिसाइड कर सकता है कि क्या कोई बेनिफिट या अदर चीज हो सकती है क्या। Let me give you an example. Tesla एक बहुत बड़ी कंपनी है और अगर इंडिया में आ जाती है तो इससे इंडिया में एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, फंड आएगा, लोगों के लिए बहुत ज्यादा डेवलपमेंट होगा। तो हो सकता है वो एडवांस लेवल की निगोशिएट भी कर पाए गवर्नमेंट से कि सर देखिए tax इंपैक्ट ये, ये आ रहा है as per income tax department, क्या आप हमारे लिए इसमें कुछ कंसिडर कर सकते हैं क्या।
यानी दो फायदे हुए। तीसरा फायदा क्या हुआ, फ्यूचर में चल के मान लीजिए इन्होंने कोई एक्सपेंसेस क्लेम कर लिया एज डिडक्शन, लेकिन एओ को ऐसा लगता है कि नहीं यार हमको ये डिडक्शन नहीं देना चाहिए। अब रूलिंग अगर ले लिया तो आगे चल के डिस्प्यूट ही नहीं, क्योंकि रूलिंग में पहले ही लिखा होगा अलाउ है या डिसअलाउ है, तो आगे चल के इस चीज का डिस्प्यूट भी क्या हो गया, अवॉइड। तो आप क्या करते हैं, एक एप्लीकेशन करते हैं in the prescribe form. Sir क्या फॉर्म नंबर याद रखना है? बिल्कुल नहीं, यस, सिर्फ प्रिस्क्राइब फॉर्म लिख सकते हो। तो असेसी क्या करेगा, एक एप्लीकेशन करेगा प्रिस्क्राइब फॉर्म में इन द मैनर, और इसके अंदर में वो क्वेश्चन रेज करेगा कि मैं ये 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 ट्रांजैक्शन कर रहा हूं, इसका क्या होगा, tax ट्रीटमेंट क्या होगा। नीचे आइए, application should be signed digitally and it is required to be furnish his return of income under the digital signature, otherwise communicated through its registered email address. बराबर है। ये जो एप्लीकेशन डाली, क्या ये एप्लीकेशन विड्रॉ की जा सकती है? Answer is yes. Advance ruling को जो आप एप्लीकेशन दे रहे हैं, इस एप्लीकेशन को विड्रॉ भी किया जा सकता है within 30 days of the application, within 30 days of the application. तो आपने एप्लीकेशन किया, विड्रॉ किया जा सकता है विद इन 30 डेज। इस लाइन को स्टार मार्क कीजिए, क्योंकि अब तक के पास्ट एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आए हैं ओल्ड सिलेबस के अंदर में, वो इसी के ऊपर बेस्ड है कि क्या किया जा सकता है, विड्रॉ किया जा सकता है, yes, within 30 days withdraw किया जा सकता है। अच्छा जी सर, सर अगर आप एप्लीकेशन कर रहे हैं तो रूलिंग सुनने के लिए भैया क्या देनी पड़ेगी, फीस देनी पड़ेगी। तो सर फीस कितनी है? पब्लिक सेक्टर कंपनी जो है, जो सेक्शन 245 एन के अंदर में रिफर्ड है, उनके लिए फीस है 10,000 रुपीज। अदर असेसी के लिए डिपेंड करता है उसका वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन कितना है। If the amount of transaction is up to 100 crore, 2 lakh is the fees. 100 to 300 crore, 5 lakh is the fees, and above 300 crore, 10 lakh is the fees. Above 300 crore, 10 lakh is the fees. तो जो भी व्यक्ति जिसको क्या करना है, एप्लीकेंट को एक एप्लीकेशन करना पड़ेगा prescribe form along with the prescribe fees, किसको देना पड़ेगा, income tax department, that is board of advance ruling को देना पड़ेगा। Yes, board of advance ruling को देना पड़ेगा। अच्छा जी सर, सवाल उठता है who can make an application to advance ruling, क्या कोई भी व्यक्ति आके अपना सवाल पूछ सकता है? नहीं। इस बात को क्लैरिटी लेते हुए एप्लीकेंट का मतलब सेक्शन 245 एन के अंदर में प्रिस्क्राइब किया है, एप्लीकेंट का मतलब सेक्शन 245 एन के अंदर में प्रिस्क्राइब किया है। Who can apply to advance ruling, सबसे पहले a non resident can apply to advance ruling. तो एक नॉन रेसिडेंट क्या कर सकता है, एडवांस रूलिंग के अंदर में अप्लाई कर सकता है for transactions to be taken और propose to be taken. Yes sir, एक रेसिडेंट भी अप्लाई कर सकता है who has a transaction with non resident. So non resident can apply. A resident who is about to take a transaction with non resident, वो भी अप्लाई कर सकता है। So tax liability of NR arising out of a transaction which has been undertaken or is proposed to be undertaken with such NR and determination shall include determination of any question of law or any fact specified in the application. तो non-resident एप्लीकेशन कर सकता है, resident having transaction with non resident क्या कर सकता है, अप्लाई कर सकता है। तीसरा, resident having transaction with resident भी अप्लाई कर सकता है।
यस, तो मतलब दो रेसिडेंट के बीच में ट्रांजैक्शन होने वाला है, वो भी Advance Ruling क्या कर सकता है, अप्लाई कर सकता है। So resident, right, being any person who is the category being notified by central government. क्या सेंट्रल गवर्नमेंट ने किसी को नोटिफाई किया है? हाँ, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है एक रेसिडेंट दूसरे रेसिडेंट के साथ अगर ट्रांजैक्शन कर रहा है और इसके अंदर में अगर उसका tax लाइबिलिटी 100 करोड़ के ऊपर आने वाला है तो वो क्या कर सकता है, अप्लाई कर सकता है। यानी आप देखिए सीधा सीधा रेसिडेंट टू रेसिडेंट वाले ट्रांजैक्शन इतने हाई कर दिए कि कोई भी रेसिडेंट हो करके Advance Ruling में जाएगा ही नहीं। Yes, unless and until the value of tax liability exceed this limit. तो चेक कीजिएगा, the tax liability of resident application arising out of the transaction which has undertaken or proposed to be undertaken, yes, and shall include determination of any question of law or fact. Central government has notified resident to his tax liability arising out of one or more transaction valuing exceeding rupees 100 crores in total. तो resident having transaction with resident where tax liability exceed rupees 100 crore, वो क्या कर सकता है, अप्लाई कर सकता है for the purpose of advance ruling. Next, resident being class or classes of, uh, person as notified by central government. इसके अलावा वो रेसिडेंट जिसको स्पेसिफिकली नोटिफाई किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा, वो भी अप्लाई कर सकता है। इस नोटिफिकेशन में एक ही है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग क्या कर सकता है, Advance Ruling के लिए एप्लीकेशन कर सकता है। तो चलो come on, who can apply to advance ruling? A non resident, a resident having transaction with non resident, a non resident resident having transaction with non resident, resident having transaction with resident where the liability of tax exceed 100 crore, being a resident notified by government, public sector company, and fifth, resident or non-resident whether the arrangement is an impermissible avoidance agreement. अब ये impermissible avoidance agreement क्या है? गार का एप्लीकेशन। वो ये चेक कर सकते हैं कि क्या इस ट्रांजैक्शंस के ऊपर गार लगेगा या गार नहीं लगेगा, यस और नो। तो who can apply? 5 people who can apply. पहला non resident, resident having transaction with non-resident, resident having transaction where the tax liability exceeds 100 crore, public sector company and resident or non-resident to check whether the arrangement or agreement falls into the GAR provision. Yes or no? That is impermissible avoidance agreement में तो आप fall नहीं हो रहे। ये impermissible avoidance agreement क्या है? गार, गार से रिलेटेड है, राइट? किससे रिलेटेड है? गार से रिलेटेड है, तो वो आ रहा है या नहीं? तो बताइए एप्लीकेंट क्या करेगा? बार को अप्लाई करेगा, राइट? इसको मैं यहाँ पे एक शॉर्टकट तरीके से बनाना चाहता हूं, Advance Ruling, बराबर है। एप्लीकेंट अप्लाई करेगा किसको? बार को। बार कौन हुआ? Board of Advance Ruling. कौन हुआ मालिक? Board of Advance Ruling. अब एप्लीकेंट कौन हो सकता है, ये चीज लिखी हुई है सेक्शन 245 एन के अंदर में। पहला non resident, second resident having transaction with non resident, तीसरा any resident where tax liability exceeds 100 crore, fourth public sector undertaking, fifth resident और non resident to check GAAR applicability, to check whether transaction falls in impermissible avoidance agreement, that is GAAR. तो भैया एप्लीकेंट क्या करेंगे? अप्लाई करेंगे। अप्लाई कैसे करेंगे भाई साहब? In prescribe form with fees. आपको फॉर्म नंबर याद रखने की जरूरत नहीं, पर मैं आपको फॉर्म नंबर कोरिलेट कर देता हूं। कितने हैं? 1 2 3 4 5, 5 एप्लीकेंट है। देखना बेटा, 5 ही तो फॉर्म है। 34C, 34D, 34DA, 34E, 34EA, 34E, 34EA, ये 5 फॉर्म अकॉर्डिंग टू द एप्लीकेंट आपको क्या करना है, भरना है। समझ में आ रही है बात? अकॉर्डिंग टू द एप्लीकेंट आपको क्या करना है, फॉर्म भरना है विथ फीस। अब फीस कितनी? अगर एप्लीकेंट पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है तो 10,000, बाकी सभी लोगों के लिए depending upon the value of transaction, depending upon the value of transaction. Yes और नो? अच्छा, अब आप क्या करोगे, एप्लीकेशन कर दोगे। एप्लीकेशन फॉर्म कौन सा रहेगा? 245Q। इसके लिए क्या देखो, सेक्शन 245Q, बराबर है। अब क्या होगा, जैसे ही आपने एप्लीकेशन दिया, अब इसके आगे की प्रोसेस होगी। जब भी आप कोई एप्लीकेशन देंगे, जब भी आप क्या करेंगे भाई साहब, कोई एप्लीकेशन देंगे, या एप्लीकेशन किसको देंगे, बोर्ड को देंगे। अब पहले समझ लेते हैं बोर्ड ऑफ Advance Ruling क्या है। जैसा कि मैंने आपको बताया, पहले अथॉरिटी ऑफ Advance Ruling होता था, अब वो बोर्ड ऑफ Advance Ruling है। तो एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया जब बार बनाया गया 245OA।
OB, right, and board of advance ruling यहाँ पे लिखा गया। पहले क्या होते थे, इसमें हाई कोर्ट जज होते थे एज चेयरमैन, वाइस चेयरमैन। अब हाई कोर्ट जज यू नो अवेलेबिलिटी नहीं हो पा रहा था, तो इन्होंने पूरा बोर्ड को ही चेंज कर दिया। अब अंडरस्टैंड कीजिए बोर्ड में क्या होगा। 245 ओबी पे आइए। The central government shall constitute one or more board of advance ruling as may be necessary for giving advance ruling. The board of advance ruling shall consist of two member, each of being an officer not below the rank of chief commissioner. तो बोर्ड के अंदर में कितने मेंबर रहेंगे? दो। हर एक जन उसमें से क्या रहेगा? Not below the rank of CCIT, that is chief commissioner of income tax, as may be nominated by board. अब देख क्या होता था, हाई कोर्ट से, हाई कोर्ट की है जजेस की कमी है। अब क्या होगा, जो चीफ कमिश्नर बन गए income tax ऑफिसर को ही प्रमोट करके कहाँ डाल दिया, बोर्ड ऑफ एडवांस रूलिंग में। ये तो उल्टा और बेहतर है, क्योंकि जो चीफ कमिश्नर के पोस्ट पे रहा है उसने बहुत सारे लेवल ऑफ ट्रांजैक्शन देखे होंगे, हाई लेवल ऑफ ट्रांजैक्शन देखेंगे, तो वो इस जिम्मेदारी को क्या कर पाएँगे, पूरा भी कर पाएँगे, वो इस जिम्मेदारी को पूरा भी कर पाएँगे। Are you getting the point? तो अब बोर्ड ऑफ एडवांस रूलिंग होगा, इधर बोर्ड ऑफ एडवांस रूलिंग, बराबर है। सबसे पहले आएगा सेक्शन 245 ओबी। सेक्शन 245 ओबी एटलीस्ट कितने मेंबर होने चाहिए, बोलो जल्दी से, वापस आके पढ़ो। एटलीस्ट कितने होने चाहिए, 2 मेंबर, नॉट बिलो, बोलो सीसीआईटी। तो ये होगा आपका कंपोजिशन, तो ये होगा आपका कंपोजिशन, बराबर है। अच्छा, अब ये जो बोर्ड है, बराबर है, ये जो बोर्ड है इसको कुछ पावर भी दिए होंगे, ये जो बोर्ड है इसको कुछ पावर भी दिए होंगे। सीसीआईटी तो लेकर के आ गए, पर इसको कुछ पावर भी तो दिए होंगे ना, बिल्कुल दिए होंगे सर। आइए सेक्शन 245 यू, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है जो सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछा गया है ओल्ड सिलेबस के अंदर में, न्यू सिलेबस के अंदर में भी मेरे को उम्मीद है कि ये सबसे ज्यादा पूछा जाए। 245 यू, राइट, इसे भी इंपॉर्टेंट मार्क करें। आना 4 मार्क के लिए ही है, पर उसमें से भी you should be very selective कि क्या आएगा क्या नहीं आएगा, यस और नो। अब बोर्ड ऑफ एडवांस रूलिंग के क्या पावर है, that is authority of advance ruling, hereinafter board. Board of advance ruling के क्या पावर है सर? इनके पास डाइस के पावर है। टेक्निकली सेक्शन 131 पढ़ा था हम लोगों ने, जब हम लोग क्या पढ़ रहे थे, सर्च एंड सीजर, समन के पावर। समन के पावर क्या थे बेटा? Dice, discovery and inspection, issuing commissions, enforcing the attendance of a person, याद आ रहा है क्या? Compelling the production of books of accounts, वही चार पावर बार के पावर है। यानी पहला will have all the power vested in civil code and referred to in section 131। क्या क्या? D, discovery and inspection, I issuing commissions that is orders, C compelling the production of books of accounts and other document, E किसी आदमी को एनफोर्स कर सकते हैं अटेंड। याद रखिए बेटा, समन मतलब क्या होता है? फिजिकली प्रेजेंट होना है उस पर्टिकुलर प्लेस के ऊपर, यस और नो, क्योंकि ये बहुत ही बड़े पावर है, सिविल कोर्ट के पावर है। With effect from the date notified, इस सेक्शन के जो पावर है ये कौन एक्सरसाइज करेगा? Board of Advance Ruling that is bar. तो सीधा सीधा बार के पावर 245 यू के अंदर में आ गए। सेक्शन 245 यू किस बारे में बात करता है? पावर ऑफ बार। क्या पावर है sir? D I C E, discovery and inspection, issuing commissions, issuing commissions, compelling the production of books of accounts and enforcing attendance. ये शॉर्ट नोट्स आप बना लो, काम हो जाएगा। ये शॉर्ट नोट्स आप बना लो, काम हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है मैं उतना ही पार्ट आपको लिखा रहा हूं जितना आपके काम का है। बराबर है? चेक करो जल्दी से। डन है मालिक? चलो नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। अब अंडरस्टैंड कीजिएगा, देखिए होता क्या था, क्योंकि हाई कोर्ट के जजेस जो थे वो मिल नहीं रहे थे, तो ऐसे केस में चेयरमैन नहीं होता था तो वाइस चेयरमैन चेयरमैन की ड्यूटी परफॉर्म कर देता था। लेकिन कई लोगों ने इसके ऊपर ऑब्जेक्शन क्रिएट किया कि भैया चेयरमैन नहीं है तो वाइस चेयरमैन ने जो डिसीजन दिया है वो वैलिड नहीं है, इस तरीके के क्वेश्चन आने लग गए। तब जाकर के एक सेक्शन इंट्रोड्यूस किया था 245 पी, कहा था कि अगर मान लीजिए राइट कोई प्रोसीडिंग है एडवांस रूलिंग या बोर्ड ऑफ एडवांस रूलिंग ने दिया हुआ, वो इनवैलिडेट नहीं होगी just because there is a vacancy in particular position. But आज तो ऐसा सिचुएशन होने नहीं वाला, दो सीसीआईटी आराम से मिल जाते हैं, यस। पर ये एक पुराना सेक्शन है जिसे बार के प्रोविजंस के में क्या किया गया है, कंटिन्यू किया गया है, यस। सो नो प्रोसीडिंग और pronouncement of advance ruling by board of advance ruling shall be questioned or shall be invalid on the grounds merely on existence of any vacancy or defect in constitution of board of advance ruling. Yes or no? तो आज भी, आज भी ये प्रोविजन को कंटिन्यू किया गया इस बात को मद्देनजर रखते हुए कि मान लो आगे चल के अगर सीसीआईटी से रिलेटेड भी कोई इशू आ गया तो इस प्रोविजन को कंटिन्यू किया गया है कि भैया वो प्रोसीडिंग क्या नहीं होगी, इनवैलिड डिक्लेयर नहीं की जाएगी। Not so important section. अच्छा जी सर, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि सर आपने अब Advance ruling दी, तो क्या ये Advance Ruling को बोर्ड वॉइड भी डिक्लेयर कर सकता है? One of the another power of board of Advance Ruling, ये भी इंपॉर्टेंट है जो इस पर्टिकुलर चैप्टर में पूछा जाता है, राइट सर। क्या बोर्ड ऑफ Advance Ruling ने दिया हुआ डिक्लेरेशन क्या वॉइड हो सकता है? यस, एक सेक्शन डाला गया सेक्शन 245 टी, क्योंकि कई केसेस में ऐसा देखा गया कि जो नॉन रेसिडेंट है या अदर पार्टीज है, जो एप्लीकेंट है, ये कई बार क्या करते थे, मिस इन्फॉर्मेशन देते थे किसको, Advance Ruling अथॉरिटीज को, जिसके कारण बाद में क्या होता था, बहुत डिस्प्यूट्स अराइज हो जाते थे। तब जाकर के एक 245 टी नाम का सेक्शन ऐड किया गया था, जिसके तहत कहा गया था कि अगर मान लीजिए बोर्ड ऑफ Advance Ruling ने कोई रूलिंग प्रोवाइड करी और बाद में चल के पता चलता है it is obtained out of a fraud और मिसरिप्रेजेंटेशन ऑफ फैक्ट, तो बोर्ड ऑफ Advance Ruling के पास पावर रहेगा इसे वॉइड डिक्लेयर करने का, इसे वॉइड डिक्लेयर करने का। तो दो केस में वॉइड हो सकता है, if it is obtained out of fraud और if it is out of misinformation. तो ऐसे केस में वो क्या डिक्लेयर कर देंगे, ऑर्डर पास करेंगे और इस रूलिंग को वॉइड डिक्लेयर कर देंगे। So where the bar finds on a representation made to it by CIT or PCIT or otherwise that an advance ruling has been obtained by the applicant by fraud or misrepresentation of tax, it may by order declare such ruling to be void ab initio. Register में आइए, यहां डालिए section 245T, ruling to be declared as void if it is obtained by fraud or misrepresentation of fact. तो फ्रॉड या मिसरिप्रेजेंटेशन ऑफ फैक्ट होगा, वॉइड डिक्लेयर की जा सकती है। यस, देखो अगेन वही एक ही चार्ट, सब कुछ इंटरलिंक्ड, एक ही चार्ट में आपके मेन पॉइंट आ गए। एग्जाम से पहले बस इतना पढ़ के जाने का और वीडियो के नीचे thanks जरूर लिख के जाने का। चलो डन। अब अंडरस्टैंड कीजिए नेक्स्ट पॉइंट, बराबर है। अब देखिए आपने एप्लीकेशन कर दिया, इस एप्लीकेशन के बाद क्या होता होगा जरा ये सोचिए। इस एप्लीकेशन को सबसे पहले राइट अथॉरिटी को मिलता होगा, अथॉरिटीज का एक कॉपी डिपार्टमेंट को भेजती है, क्योंकि ये एप्लीकेशन किससे मिलता होगा, असेसी से मिलता होगा, राइट। हालाँकि कोई केस पेंडिंग नहीं है, आप तो ये एडवांस प्रपोज ट्रांजैक्शन के लिए ले रहे हो, फिर भी रेलेवेंट पीसीआईटी सीसीआईटी है उनको क्या किया जाता है, इस एप्लीकेशन को भेजा जाता है ताकि उनके ओपिनियन मंगा सके कोई भी डिसीजन देने से पहले कि भैया डिपार्टमेंट का एज ऑफ नाउ इसके ऊपर क्या व्यू है। जैसे टेस्ला अगर यहाँ पे आ जाता है और बहुत सारा फंड लेके आता है, लेकिन इसके ऑपरेशंस का मनी फॉरेन के अंदर में जाने वाला है, या फॉरेन फंडिंग आने वाली है, या यहाँ से जो पेमेंट जाएगा उसको रॉयल्टी के नाम से, फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज के नाम से दिया जाएगा, तो जो फंड है वो इंडिया से फॉरेन जाएगा। तो ऐसे केस में वो लोग क्या करते हैं, सबसे पहले डिपार्टमेंट का ओपिनियन लेते हैं कि भैया आपका ओपिनियन क्या है, यस और नो, आपका ओपिनियन क्या है। इस पूरे एप्लीकेशन को क्या किया जाता है, देखा जाता है। इसके बाद क्या होता है सर, इसके बाद सारे फैक्ट्स को नजर रखते हुए, इंफॉर्मेशन को नजर रखते हुए एक रूलिंग निकाली जाती है, दैट इज ऑर्डर निकाला जाता है। ये ऑर्डर बाइंडिंग ऑर्डर होता है। Whatever is the order passed by authority of advance ruling is a binding order. किस किस के ऊपर बाइंडिंग होता है? पहला, असेसी हु हैज सॉट इट। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड कहने जा रहा हूं मैं, असेसी हु हैज सॉट इट, जिसने वो एप्लीकेशन किया उसके ऊपर। दूसरा, डिपार्टमेंट के ऊपर। समझ में आ रही बात? तो ये जो रूलिंग है ये दो लोगों के ऊपर बाइंडिंग हो जाएगा। पहला असेसी जिसने ये निकाला है, दूसरा डिपार्टमेंट के ऊपर ये क्या हो जाएगा, बाइंडिंग हो जाएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये कोई केस लॉ नहीं है, इस बात को याद रखिएगा। मतलब मान करके चलिए vijay sarda ने एक ट्रांजैक्शन के लिए Advance Ruling निकाल दी, मेरे को मिल गया, डिपार्टमेंट को मिल गया। मेरा भाई विवेक सारडा सिमिलर ट्रांजैक्शन करेगा, सिमिलर गुड्स में डील कर रहा है, क्या वो मेरा रूलिंग यूज कर पाएगा? The answer is no. The answer is no. Section 245 बहुत क्लियर है। रूलिंग किसके, ये रूलिंग है, केस लॉ नहीं। केस लॉ होता तो हर एक के ऊपर एप्लीकेबल होता। ये रूलिंग है, जिसने लिया उसी के ऊपर एप्लीकेबल है, जिस ट्रांजैक्शन पे लिया उसी के ऊपर एप्लीकेबल है, बचा हुए किसी के ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। यस, तो ध्यान से सुनिए। On receipt of application, on receipt of application, authority shall send the copy of PCI, copy to PCIT, CIT and if necessary call upon him to furnish the relevant records. बराबर है, right? The authority may after examining the application and records called for by order either allow or reject the application. Yes or no? Allow भी कर सकते हैं, रिजेक्ट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे लिखे किन कुछ कुछ केसेस ऐसे हैं जिसमें अलाउ नहीं करेंगे, इसको दो मिनट के लिए रोकिए, ठीक है। No application shall be rejected unless opportunity of being heard is given. ये तो बेसिक प्रिंसिपल ऑफ लॉ है, OOBH देना ही पड़ेगा।
हाँ जी, every copy of every order made shall be sent to the applicant and to principal commissioner, provided also that where application is rejected, reason for such rejection must also be given in the order, right? अब क्या होगा, अब क्या होगा sir? Where application is allowed, AAR after examining pronounce its advance ruling on the question specified in the application. Authority shall also provide an opportunity of being heard either in person or through duly authorized representative. Authority shall pronounce its ruling in writing within 6 months from the receipt of application. Authority कितने महीने में अपना डिसीजन दे देगा? 6 months from the receipt of application. A copy of ruling shall be sent to applicant and PCIT. Provision of the above section shall apply mutatis mutandis to the Board of Advance Ruling. तो पहले ये Authority of Advance Ruling के था, same provision Board of Advance Ruling के लिए भी है। और सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करेगा faceless Authority of Advance Ruling by 31 March 2023. पर सो फार इसके लिए कोई, अ, प्रोसेस आया नहीं। हाँ, गवर्नमेंट फेसलेस लाना चाह रहा है तो इसको डेट को क्या कर दिया गया है, एज ऑफ नाउ डिफर कर दिया गया है। तो इधर आइए, जैसी एप्लीकेशन होगा इसके बाद क्या होगा, Board of Advance Ruling upon receipt of application, ध्यान से सुनना, यहां लिखना, upon receipt of application bar can accept और रिजेक्ट। अगर रिजेक्ट किया है OOBH is must, अगर एक्सेप्ट किया तो पास रूलिंग इन 6 मंथ्स। लो, इतने बड़े प्रोविजंस इतने से शब्दों में खत्म हो गए। देखिए कभी भी शॉर्ट कीजिए पर डिटेल्ड में शॉर्ट कीजिए। यस, मैं खुद इस बार बना रहा हूं, हो सकता है अगली बार चार्ट में सेम इंक्लूड करके दे दूं। समझ में आ रहा है? यस और नो? तो चार्ट और शॉर्ट हो जाएगा आपका। अभी डीटी चार्ट्स के अंदर में ये कवर किया हुआ है चार्ट्स, फिर आपका और शॉर्ट हो जाएगा। डन है सर? अच्छा जी, इधर आइए। सेक्शन 245 एस की मैं बात कर रहा था, किस पे एप्लीकेबल है? एप्लीकेंट हु हैज सॉट इट, दूसरा PCIT CIT, तीसरा in respect of the transaction in which advance ruling is opted for. Section 245 S, ruling pronounced by the bar under section 245 R shall be binding only on the applicant who has sought it in respect of the transaction to which ruling has been sought and PCIT, CIT and authorized subordinate to him in respect of the said transaction. Yes, the ruling shall be binding unless there is a change in law or the change in fact on the basis of which ruling has been pronounced, and ruling by bar shall not be binding after the notified date.
यस और नो? एक पर्टिकुलर डेट के बाद हो सकता है इसकी रूलिंग क्या नहीं किया जाए, इफेक्टिव भी नहीं किया जाए, एज द केस मे बी। तो इधर आइए, इसके नीचे कॉमन एरो बनाइए, लिखिए section 245 S, ruling is binding on point number A, assessee who has sought it in respect of transaction covered, C PCIT CIT। तो अब मुझे बताइए, मेरा भाई same product same transaction same value, क्या तो भी वो यूज कर पाएगा? आंसर इज नो, नहीं यूज कर पाएगा। क्यों? ये केस लॉ नहीं है, रूलिंग है। जिसने लिया, जिस ट्रांजैक्शन के लिए लिया। मान लीजिए मैं दो प्रोडक्ट के साथ डील कर रहा हूं, कॉटन एंड यू नो दूसरा प्रोडक्ट जो है लेट्स से रबर। मैं कॉटन के लिए अगर Advance Ruling लूंगा तो ये इसी ट्रांजैक्शन पे अप्लाई करेगा, रबर पे अप्लाई नहीं करेगा, even though the assessee is same. तो आपको अगर रबर पे भी रूलिंग लेना है, आपको एप्लीकेशन के अंदर में क्लियर कट लिख करके देना है। समझ में आ रही है बात? लीजिए सर, चलो जी, अब देखिए लगभग लगभग हमारा चैप्टर खत्म होने आ रहा है। अब जो रूलिंग आएगी, रूलिंग आने के बाद क्या होगा, असेसी के पास कोई राइट है क्या? देखिए, देखिए जब तक के अथॉरिटी ऑफ Advance Ruling था तब तक के राइट नहीं था। जब बोर्ड ऑफ Advance Ruling आया तो क्या किया गया, एक पावर एडिशनली एप्लीकेंट के हाथ में दिया गया। अगर एप्लीकेंट चाहे तो इस रूलिंग के अगेंस्ट में हाई कोर्ट में अप्लाई कर सकता है। एक नया सेक्शन ऐड किया गया 245W, जिस, जिसके तहत एक नया सेक्शन ऐड किया गया 245W, जिसके तहत जो रूलिंग है इसके खिलाफ आप हाई कोर्ट में जा सकते हो। जब अथॉरिटी ऑफ Advance Ruling था तब ये पावर नहीं था, अब ये पावर है। Yes, the applicant aggrieved by the ruling pronounced or order passed by bar or the AO or the direction or CIT PCIT, the may file an appeal to High Court against such ruling or order of bar within 60 days from the date of communication of that ruling or order in such form manner as may be prescribed, provided that where the High Court is satisfied, it may grant a further period of 30 days for filing such appeal.
Central government may make a scheme by notification for the purpose of filing an appeal to High Court to impart greater efficiency, transparency, accountability, optimum utilization of resources and introducing team-based mechanism. अभी जो अपील भी है हाई कोर्ट के अंदर में, इसको भी फेसलेस लाने की बात चल रही है। इसको भी किसकी बात चल रही है? फेसलेस लाने की बात चल रही है। और ये भी 2023 तक के हो जाना चाहिए था, पर अभी भी नहीं हुआ। इधर आइए, एप्लीकेंट जो है इसके नीचे एरो करके लिखिए section 245 W, appeal to high court. Section 245 W, appeal to high court. Applicant may apply to high court against the ruling within 60 days. High Court can extend the above period by 30 days. लीजिए सर, डन है। चलो, अगर आप देखेंगे तो लगभग लगभग पूरा का पूरा प्रोसेस क्या हो चुका है, कंप्लीट। इधर आ जाते हैं, E Advance Ruling Scheme 2022. The Board of Ruling may at its discretion permit require applicant to submit such additional fact as may be necessary to enable it to pronounce advance ruling. तो advance ruling को एक पावर दिया गया है कि वो एडिशनल इंफॉर्मेशन मंगा सकता है। Where in the course of proceeding before bar a fact is alleged which is cannot be borne out or is contrary to record, it shall state clearly and concisely and supported by duly sworn affidavit. तो मान लीजिए अगर कोई इंफॉर्मेशन है जिसको आपको एडिशनली प्रोवाइड करना है, एफिडेविट के थ्रू प्रोवाइड की जा सकती है। Yes, the applicant shall not except by leave of the board of advance ruling urge or be heard in support of any additional question not set forth in the application, but in deciding the application, the board for advance ruling shall as its direction consider all aspects set may be necessary to pronounce a ruling on substance of the question. अब यहाँ पे एक और पावर दिया गया है कि क्या एप्लीकेशन में कोई फैक्ट या एविडेंस नहीं रखा गया है, क्या एडिशनल एविडेंस लाया जा सकता है या एडिशनल पॉइंट मेंशन किया जा सकता है। General rule related to board of advance ruling, the answer is no.
हालांकि वो होता है ना, कोर्ट के अंदर में आपको दिखाया जाता है कि अचानक से सर ये गवाह को आज अगर मैंने प्रस्तुत नहीं किया तो प्रॉब्लम हो जाएगा, वैसा यहाँ पे भी हो सकता है। अगर बोर्ड ऑफ एडवांस रूलिंग चाहे और उसको लगता है कि रूलिंग अनाउंस करने में ये एविडेंस इंपॉर्टेंट है, अलाउ कर सकता है। अदरवाइज जनरल रूल ये है कि कोई फर्दर चीज जो आपने रूलिंग के एप्लीकेशन में मेंशन नहीं की वो यहाँ पे आप नहीं कर पाएंगे। रेक्टिफिकेशन ऑफ मिस्टेक, क्या बार के पास पावर है कि वो अपने रूलिंग में अगर कोई मिस्टेक है तो उसे रेक्टिफाई कर सकता है? Yes. The Board of Advance Ruling may, with a view to rectify the mistake apparent from record, amend any order passed by it before the ruling pronounced by the Board of Advance Ruling has given the effect to by the assessee. तो असेसिंग ऑफिसर, असेसिंग ऑफिसर के इफेक्ट देने से पहले आप उसे रेक्टिफाई कर सकते हैं। Such amendment may be suo motu or when a mistake is brought to notice by the applicant or the department. Yes, तो क्या वो रेक्टिफाई कर सकता है मिस्टेक को? बिल्कुल कर सकता है। ये भी एक पावर है, इधर लिख दीजिए, बार में लिखना है, बार के प्रोविजन में। Can bar rectify its order? Yes, either suo motu or on application made by assessee being applicant or department, that is CCIT oblique CIT. Done. अब आते हैं ये, अब ये है सेक्शन 245, सीरीज में यही है बट टेक्निकली यूज होता है क्या है सर समझिए। ये एक पावर दिया है टू विथहोल्ड द रिफंड, बराबर है। ये पावर किसको दिया है? एओ, सीसीआईटी, पीसीआईटी, सीआईटी को एक पावर दिया है कि अगर कभी भी उनको ऐसा लग रहा है कि असेसी को रिफंड आ रहा है पर ये रिफंड उसे इमीडिएटली ग्रांट नहीं करना चाहिए, अगर रिफंड इमीडिएटली ग्रांट कर दिया it will be prejudicial to the interest of revenue, तो वो क्या कर सकते हैं, इस रिफंड को विथहोल्ड कर सकते हैं। टेक्निकली सिर्फ एक पावर है, किसके हाथ में? एओ, पीसीआईटी, सीआईटी के हाथ में। तो अब ये पावर क्यों लाया गया है? देखिए ऐसा हो सकता है उनको पता चले कि भैया ये फ्रॉड या मिसरिप्रेजेंटेशन के थ्रू ये कर रहा है, या यू नो उसने मिसरिप्रेजेंटेशन ऑफ फैक्ट करके रिफंड क्लेम किया है और उनको ऐसा लग रहा है कि ये रिफंड नहीं देना चाहिए, तो ये रिफंड को क्या किया जा सकता है, रोका जा सकता है। Under any provision of the act a refund becomes due और is found due to any person, AO, PCIT, CCIT, CIT as the case may be, in lieu of payment to the payment of the refund, set off the amount to be refunded or any part of the amount against the sum if any remaining payable under the act. तो पहला पावर है कि वो अगर कोई अमाउंट पेबल आ रहा है तो वो उसको सेट ऑफ भी कर सकते हैं। Yes, after giving intimation in writing. Where the part of the refund is set off and where no such amount is set off and refund became due to the person, the AO, having regards to the fact that proceeding or assessment or reassessment are pending in case of such person, is of the opinion that grant of refund is likely to adversely affect the revenue. The grant of refund may likely to affect the revenue. He may, for reason to be recorded in writing and with previous approval of PCIT, CCIT as the case may be, withhold the refund. तो रिफंड या तो वो एडजस्ट किया जा सकता है पेबल के साथ, या तो फिर उसे क्या किया जा सकता है, विथहेल्ड किया जा सकता है। खैर इसे लिखने का जरूरत नहीं है, ये जनरल पावर है, वो यूज कर सकता है। यस, चलो बेटा, अगर आप देखेंगे the topic is over, the topic is over. और जैसे कि आप जानते हैं हम सारे क्वेश्चंस जो हैं हमारे कुछ टॉपिक्स के वो क्या करने वाले हैं, एक साथ ही लेने वाले हैं। तो इसका क्वेश्चन तो खैर एक ही क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, अभी हम लोगों ने कंटिन्यू करना चाहिए। पहले एक बार एक क्विक रिविजन कर लीजिए इसका, फट से एक क्विक रिविजन करिए, फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चन अभी सॉल्व करके चैप्टर फटाक से कंप्लीट करते हैं। यस, इज दैट डन? चलो अब एक क्वेश्चन है, तुरंत इसको सॉल्व करते हैं, खत्म करते हैं। Mister Balram is a non-resident. This question has been asked twice in the examination, one in 1997 and May 2011. दो बार ऐसा पूछा गया है, ठीक है। सुनो, Mister Balram is a non-resident, ठीक है। Appeal pertaining to the year 1819 is pending before Income Tax Appellate Tribunal. The issue involved being computation of export profit and tax thereon. The same issue persists for the assessment year 24-25 as well. ठीक है, सेम इशू कुछ और भी पेंडिंग है 24-25 के लिए भी। Mister Balram brother Krishna has obtained advance ruling from the authority of advance ruling on the identical issue. Mister Balram proposed to use the said ruling for the assessment year 24-25. Can he do so? बताइए, रूलिंग किसने ऑब्टेन किया था? कृष्णा ने। बलराम यूज करना चाह रहा है, क्या वो कर पाएगा? Answer is no. क्यों नहीं कर पाएगा? सेक्शन 245 एस रूलिंग उसी पे बाइंडिंग है जिसने लिया, उसी ट्रांजैक्शन के लिए बाइंडिंग है एंड डिपार्टमेंट पे बाइंडिंग है। लिया किसने? कृष्णा ने। बलराम उसको अप्लाई कर सकता नहीं। जस्ट इन केस अगर बलराम को ऐसा करना भी है, he has to make an application. Clear है मालिक? चलो आ जाओ।
क्वेश्चन नंबर 1। आज का टारगेट है तुम्हारा कि भैया मॉड्यूल के अंदर में Advance Ruling का जो क्वेश्चन है उसको भी साथ-साथ में कंप्लीट कर लेना, उसको भी साथ-साथ में कंप्लीट कर लेना। If I am not wrong, module के अंदर में लगभग लगभग 4 से 5 क्वेश्चन दिए हुए हैं, बड़े आसान है, तुम आराम से कंप्लीट करोगे। तो मॉड्यूल से ही बिंदास कंप्लीट कर लेना। मॉड्यूल में ट्वेंटी थर्ड चैप्टर मिलेगा आपको Advance Ruling का, उससे कंप्लीट कर लेना, ठीक है। एज पर सेक्शन कैसे लिखोगे? As per section 245 S, as per section 245S, advance ruling is binding on a person who has sought it, B in respect of transaction it is sought, PCIT, CCIT, CIT. Only these people are binding. In light of above, brother of Mr. Krishna, Mr. Balram, would not be able to apply the ruling sought by his brother in his case. Hence, his contention is not correct. Hence, his contention is not correct. बराबर है। चलो मैं क्या बोलता हूँ, मॉड्यूल के चारों क्वेश्चन तुमको खोल के दिखा देता हूँ, एक बार ये पहले कर लो। डन है बेटा। चलो अब मैं मॉड्यूल ओपन कर रहा हूँ, जो आपका नया मॉड्यूल आया है न्यू सिलेबस के हिसाब से। इसमें आपका चैप्टर नंबर 23 दिख रहा है एनआर taxation में, राइट, international taxation में। इसमें सबसे नीचे जाएँगे, चार क्वेश्चन है मॉड्यूल के, चारों क्वेश्चन देख के तुम फटाफट रिप्लाई कर सकते हो। पहला, Q a non resident made an application to the board on third April in relation to transaction proposed to be undertaken by him. On 1st May 2023, he decide to withdraw the said application. Can he withdraw the application? बताइए, एक एप्लीकेशन जो है इसे 30 दिन के अंदर में विड्रॉ किया जा सकता है, हाँ या हाँ? बराबर है। एप्लीकेशन हुआ 30/4/2023 को और वो विड्रॉ करना चाहता है 1/5/2023 को, क्या वो एप्लीकेशन विड्रॉ कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। तो since 30 days period from the date of application has not lapsed, he can withdraw the application. खत्म हो गई बात। दूसरा question, can examine when can an advance ruling declared by the board of advance ruling be declared as void. बताइए आप कब void declare हो सकती है? दो केसेस में, जब वो फ्रॉड या मिसरिप्रेजेंटेशन से ऑब्टेन किया गया हो, right? As per section 245T, an advance ruling can be declared as void ab initio if the ruling, yes, it find that it is obtained by fraud or misrepresentation of fact. Therefore, after all provision of the act will apply as if no advance ruling has been made. तीसरा question, the board of advance ruling has the power of compelling the production of books of accounts. Power के ऊपर क्वेश्चन है, सेक्शन 245U, क्या वो कंपेल कर सकते हैं production of books of accounts को लेकर? यस। क्या लिखना पड़ेगा? सेक्शन 245U के पावर लिखने पड़ेंगे, दैट इज डाइस के, discovery and inspection, enforcing attendant, compelling the production of books of accounts, issuing commission, खत्म। यस, तो therefore the board has the power of compelling the production of books of accounts. काम खत्म। बड़ा बहुत बड़ा चैप्टर था। क्वेश्चन नंबर 4, अपन मॉड्यूल के क्वेश्चन भी पूरे के पूरे दनादन निपटाए जा रहे हैं और मैं आपको बताऊं जितने क्वेश्चन हम लोग फास्ट ट्रैक में ले रहे हैं मैक्सिमम इसको हमने न्यू मॉड्यूल से रखा हुआ है, which is applicable equally to cma final as well. Advance ruling includes within its scope a determination by the board only in relation to a transaction undertaken by non-resident applicant. Examine the correctness of this statement. This statement is not correct क्योंकि सिर्फ non-resident ही नहीं है जो एप्लीकेशन कर सकता है। यस, इसीलिए ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। सेक्शन 245N हमें एप्लीकेंट की लिस्ट देता है और इस एप्लीकेंट की लिस्ट में कोई भी अप्लाई कर सकता है, even a resident having transaction with resident where the liability of tax exceed 100 crore, वो भी अप्लाई कर सकता है। लास्ट प्रोविजन आता है, what is the remedy available to an applicant who is aggrieved by the board of advance ruling? बताओ, who is aggrieved by the board of advance ruling? क्या वो अब अपील फाइल कर सकता है? यस। किसको अपील फाइल करेगा? हाई कोर्ट को। कितने दिन में? 60 डेज में। क्या ये 60 डेज एक्सटेंड हो सकते हैं मोर 30 डेज में? यस। लो सेक्शन 245W हाई कोर्ट में अप्लाई किया जा सकता है विद इन 60 डेज और इसे एक्सटेंड किया जा सकता है for further 30 days. It may grant further period of 30 days. खत्म। मॉड्यूल के भी चारों पांचों क्वेश्चन खत्म हो गए, तो अपने क्लास का भी एक क्वेश्चन, मॉड्यूल के भी क्वेश्चन, छह क्वेश्चन खत्म हो गए। यस और no? Yes. Thank you so much. मिलता हूं आपसे नेक्स्ट टॉपिक के अंदर में।